हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम lesson simple living and high thinking के बारे में पढ़ेंगे। इसका क्या मतलब हुआ कि सादा जीवन उच्च विचार, साधारण जीवन जीना लेकिन सोच में उनके बहुत महानता होना, इसको हम इस लेसन में पढ़ेंगे। यहाँ पर हमने gandhiji के बारे में पढ़ेंगे। gandhiji कौन थे? gandhiji बहुत अहिंसावादी थे और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ बहुत ही शांतिपूर्वक आंदोलन किए। gandhiji अपने काम की चीज़ों की कीमत समझते थे और लग्जरियों से वह मतलब बहुत ही जो कंफर्टेबल चीज़ें होती हैं उनसे दूर रहते थे, सिर्फ बहुत कम चीज़ों के साथ अपना जीवन यापन करते थे। gandhiji ने लोगों को बाहर के कपड़ों के बजाय खादी के कपड़ों को पहनना सिखाया, जो वो खुद चरखा काट कर बुनते थे। तो इस तरह से बच्चों, gandhiji ने अपने साधारण जीवन और उच्च विचार की वजह से अपने देश भारत को अंग्रेज़ों की गुलामी से आज़ाद कराया। तो इसी बात को समझने के लिए अब हम यहाँ पर ये लेसन पढ़ते हैं जिसमें gandhiji के बारे में बताया है कि gandhiji कितने, अ, साधारण जीवन जीने वाले और high thinking वाले व्यक्ति थे। तो we all know that the father of our nation is mahatma gandhi. हम सबको पता है कि mahatma gandhi कौन थे, हमारे राष्ट्रपिता थे। The frail old man in a dhoti was in fact the most powerful man in India. पुरानी सी धोती में ये बूढ़ा आदमी वास्तव में कौन था? भारत का सबसे शक्तिशाली आदमी था। He led the people of the country during the struggle for India's independence. उसने अपने देश के लोगों को भारत की स्वतंत्रता के लिए जब लड़ाई हुई उस दौरान उनके नेतृत्व किया। He is loved and highly respected by people because of his values. उनको सब लोग बहुत ही सम्मान देते थे और बहुत ही प्यार करते थे क्योंकि उनके सिद्धांतों की वजह से वो एक सिद्धांतवादी व्यक्ति थे। He believed in non-violence, truthfulness, patriotism and simple living and high thinking. वो हमेशा किस चीज़ में विश्वास करते थे? अहिंसा, सच्चाई, देशभक्ति और सादा जीवन, उच्च विचार में वो विश्वास करते थे। तो इस तरह से बच्चों, gandhiji का जीवन बहुत ही साधारण था और उन्होंने अपने काम से बहुत ही महानता वाले काम किए हैं भारत को आज़ाद कराने के लिए। Gandhiji went on to become the inspiration of entire nation seeking freedom from the British rule in India. Gandhiji जो है लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं कि उन्होंने अपने राष्ट्र को अंग्रेजों के शासन से आज़ादी दिलाई।
No wonder he is called the father of nation. इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि उन्हें हम राष्ट्रपिता के नाम से बुलाते हैं। But did you know what Mohandas Karamchand Gandhi was initially a rich barrister? क्या आपको पता है कि, अ, mohan das karamchand gandhi शुरू में बहुत धनी एक वकील थे? Who always wore suits, जो हमेशा सूट पहनते थे। Why did he give us give up his expensive suits for a simple loin cloth, the dhoti? आपको पता है कि उन्होंने ये महंगे सूट पहनना क्यों छोड़ दिया और एक साधारण सी लंगोटी जिसको हम धोती बोलते हैं वो पहनना शुरू कर दिया। How did he become the great thinker? वो इतने महान सोचने वाले व्यक्ति कैसे बन गए? Who gave up all his possessions and lived a simple life? कि उन्होंने अपने सब अधिक, सब अपने जो उनके पास धन था, सब संपत्ति थी, उन्होंने छोड़ दिया और वो एक साधारण सा जीवन जीने लगे। तो gandhiji was from a wealthy family. gandhiji बहुत धनी परिवार से थे। During his stay in England as a law student he bought fashionable suits and dressed like the British. He went to South Africa to work as a barrister after finishing his studies in London. वो साउथ अफ्रीका से बैरिस्टर बनने के लिए लंदन गए अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए। At that time in South Africa, Asians and Africans were being exploited and humiliated by British. उस समय साउथ अफ्रीका, एशिया और अफ्रीका, ये जो लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा शोषित किए जा रहे थे और नीचे दिखाए जा रहे थे अंग्रेज़ों के द्वारा। तो having suffered at the hands of British himself, अपने आप जब वो, अ, ब्रिटिश से, अंग्रेज़ों से सफ़र हुए, उनके अत्याचार सहे, तो he felt that the local African and Asians needed to stop imitating the Europeans at once. तो उन्होंने तुरंत ये महसूस किया कि जो वहाँ के स्थानीय अफ्रीकन और एशिया के जो लोग हैं उन्हें एकदम ये चीज़ रोक देनी चाहिए, यूरोप की जो नकल उतारना उसको एकदम से रोक देना चाहिए। By being proud of their own country of origin, they could earn self respect and self dignity. क्योंकि वो भारत के रहने वाले थे तो उनमें आत्मसम्मान की भावना थी, तो वो अपने आत्मसम्मान और आत्मसंपन्नता के लिए उन्होंने ऐसा बोला कि हमें किसी का अत्याचार नहीं सहन करना है। तो गांधी, gandhiji was also deeply influenced by the book Unto This Last by John Ruskin. John Ruskin की एक बुक थी अनटू दिस लास्ट, तो gandhiji उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। He was inspired by a thought from the book which says true beauty lies within us rather than our physical appearances. तो gandhiji उसकी एक लाइन से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे जो थी कि जो असली सुंदरता है वो हमारे अंदर होती है, ना कि हमारे दिखावे में कि किस तरह से हम दिख रहे हैं। तो he immediately gave up wearing fancy western clothes and started dressing like Gujarati in dhoti kurta and turban. उन्होंने तुरंत ही अपने जो कोट वगैरह था, जो फैंसी कपड़े थे, उन वेस्टर्न कपड़े, उनको छोड़ दिया पहनना और गुजराती कपड़े पहनना शुरू कर दिया, जैसे धोती, कुर्ता और पगड़ी। तो when Gandhi ji return to India to work for the people of his country, जब gandhiji वापस भारत आए अपने देश के लोगों के लिए काम करने, तो he went on a tour of India. वो पूरे भारत के टूर पे गए, पूरे भारत में घूमे। तो he saw the extreme poverty in which Indians were living. उन्होंने देखा कि भारतीय किस तरह से गरीबी की सीमा में रह रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा गरीब लोग रह रहे हैं भारत में। तो the British had plundered the wealth of this country and a majority of Indians were poor. अंग्रेज़ों ने भारत के धन को किस तरह से लूटा था और जो बहुत सारे भारतीय थे वो गरीब थे, इसलिए। तो when Gandhi ji went to Madurai he gave a speech at a public meeting that was attended by a large number of Indians. जब gandhiji मदुरई गए तो उन्होंने वहाँ पर एक सभा आयोजित की, मीटिंग करी, जिसमें कि बहुत सारे भारतीय थे। तो they were so poor that, uh, they were barely clothed. वो इतने गरीब थे कि उनके पास मुश्किल से ही कपड़े पहनने को थे। Most of them were half clad in a simple dhoti. उनमें से ज़्यादातर जो थे वो सिर्फ एक छोटी सी धोती लपेटे हुए थे, साधारण सी। तो he was deeply moved by their plight and felt miserable. उन्होंने अपने आप से एक वचन लिया और वो बहुत ज़्यादा दुखी हुए। Next day his companion Rajan, who was translating Gandhiji's English speeches into Tamil, came to pick him up for another meeting. अगले दिन उनका साथी जो राजन था, जो उन gandhiji को की इंग्लिश स्पीच को तमिल में बदल रहा था, वो उनको लेने के लिए आया मीटिंग के में जाने के लिए। तो finding Gandhiji in a loin cloth, Rajan said it's time to go for the meeting, please get ready sir. तो जब राजन ने gandhiji को एक छोटी सी लंगोटी में देखा तो राजन ने कहा सर अब हमें मीटिंग में जाना है, तो प्लीज़ आप तैयार हो जाइए। तो gandhiji ने उत्तर दिया कि but I am ready, let's go. Rajan was surprised. तो gandhiji ने उत्तर दिया कि मैं तो तैयार हूँ, चलो चलते हैं। तो राजन ये सुनकर बहुत ही अचंभित हुआ और बोला will you come dressed like this for the meeting, क्या तुम इस तरह से gandhiji आप मीटिंग के लिए चलेंगे? तो gandhiji ने कहा this day onwards this is what I will wear. आज के दिन के बाद से यही कपड़े मैं पहनूंगा, the dress of every Indian, की जो कि हर एक भारतीय जो कपड़े पहनता है मैं भी यही कपड़े पहनूंगा। तो thus Gandhiji is vowed never to wear anything other than khadi dhotis. तो इस One day a little boy came to meet Gandhiji and was sad at seeing him dressed in only a loin cloth without a shirt. एक दिन एक छोटा लड़का gandhiji से मिलने आया तो और वो उनके कपड़ों को देखकर बहुत दुखी था क्योंकि उन्होंने बिना शर्ट के सिर्फ एक धोती पहनी हुई थी। Why don't you wear a kurta or a shirt? Why don't you wear a kurta or a shirt Bapu? The boy asked him. लड़के ने उनसे पूछा कि आप बापू आप कोई कुर्ता या शर्ट क्यों नहीं पहनते हैं? तो I don't have enough money to afford a shirt, Gandhiji replied gently. Gandhiji ने बहुत ही नम्रता के साथ उत्तर दिया कि मेरे पास शर्ट के पैसे नहीं हैं शर्ट खरीदने के लिए। तो the boy felt sad and offer to give him a shirt. तो उस लड़के को बहुत ही दुख हुआ और उसने उनको शर्ट देने के लिए ऑफर की कि मैं आपको शर्ट दे दूंगा। My mother sews kurtas well, the boy said, I will ask her to sew one for you. उन्होंने उस लड़के ने gandhiji से कहा कि मेरी मम्मी बहुत अच्छे कुर्ते सिलती है तो मैं उनसे एक आपके लिए भी सिलवा दूंगा। Gandhiji asked the boy, how many kurtas can your mother make? Gandhiji ने उस लड़के से पूछा कि तुम्हारी माँ कितने कुर्ते सिल सकती है? How many kurtas do you want? She will make as many as you want, the boy replied. उस लड़के ने आंसर दिया कि जितने कुर्ते आपको चाहिए मेरी माँ उतने कुर्ते बना सकती है। तो to this Gandhiji replied that he was not the only one without a kurta and that it was not fair of him to wear one while his brothers and sisters of the country did not have any. तो gandhiji ने उसको ये बोला कि वो अकेले ही बिना कुर्ते के नहीं हैं, इस पूरे भारत में, इस देश में बहुत से ऐसे लोग हैं जो उनके भाई और बहन हैं जिनके पास पहनने के लिए कुर्ता नहीं है, तो वो अकेले ऐसे कुर्ता नहीं पहन सकते। Gandhiji ने कहा, my family is quite large dear son, कि मेरा परिवार थोड़ा बड़ा है। I have 40 crore brothers and sisters, can your mother make kurtas for all of them? कि मेरा परिवार थोड़ा बड़ा है, मेरे 40 करोड़ भाई और बहन है, क्या तुम्हारी माँ उन सबके लिए कुर्ता बना सकती है? तो द बॉय बिकेम साइलेंट, लड़का थोड़ा चुप हो गया। Gandhiji considered people of the whole nation as his family. Gandhiji पूरे राष्ट्र के लोगों को अपना परिवार समझते थे। He was their brother, their friend and their companion. वो सब उनके भाई, दोस्त और उनके साथी थे। So how could he wear a kurta when his countryman didn't have money any? तो वो कुर्ता किस तरह से पहन सकते थे जब उनके, अ, जो साथी थे, जो दूसरे देश के लोग थे, उनके पास पहनने के लिए कपड़े नहीं थे। तो Gandhiji renounced all his possessions too. तो gandhiji ने अपना सारे अधिकार को दिया था। He gave away most of his household belongings and led a simple life with bare minimum necessities. उन्होंने अपने जो उनके घर के ज़रूरत के सामान थे वो सब चीज़ों को छोड़ दिया था और बहुत ही साधारण जीवन जीने लगे थे, बहुत ही कम चीज़ों के साथ। बहुत ही जो बेसिक नीड है, जो बहुत ज़रूरी चीज़ है जीने के लिए, सिर्फ वही सामान अपने साथ रखते थे। तो he also encouraged his friends to give up their wealth.
उन्होंने अपने दोस्तों को भी अपना धन संपत्ति छोड़ने का लिए प्रोत्साहित किया। One such friend was a German named Kallenbach, a wealthy engineer architect who Gandhiji worked with during his struggle against the British in South Africa. एक कालेनबच नाम का एक जर्मन उनका दोस्त था जो कि बहुत ही पैसे वाला इंजीनियर था, आर्किटेक्ट इंजीनियर था, और वो gandhiji के साथ साउथ अफ्रीका से जब अंग्रेज़ों की लड़ाई हुई थी उस लड़ाई में उनके साथ था। तो gandhiji asked Kallenbach to throw his expensive well crafted binoculars into the sea because it was not essential for leading a good and simple life. Gandhiji ने कालेनबच से उनकी एक महंगी सी दूरबीन थी उसको समुद्र में फेंकने के लिए कहा, क्योंकि उन्हें लगता था कि वो जीने के लिए एक साधारण जीवन जीने के लिए उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो Gandhiji was put in jail for Satyagraha movement and was released after he served his sentence. Gandhiji आंदोलन के लिए, भारत को जीत दिलाने के लिए सत्याग्रह आंदोलन में जेल में भी गए। His friend Kallenbach came to receive him at the prison gate in a new car. उनका जो दोस्त कालेनबच था वो उन्हें जंग, जेल के दरवाजे पर जब वो रिहा हुए तो एक महंग नई सी कार में लेने आया। तो gandhiji ने उन्हें मना कर दिया कार में जाने से। He told him that it was not wise to spend so much money on a fancy car when other people in the country were suffering and barely had anything to eat. उन्होंने कालेनबच को बोला कि मेरे को यहाँ से जाने के लिए इतनी महंगी कार की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस देश के बहुत से ऐसे लोग हैं दूसरे जो कि उनके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं है। In fact, Gandhiji lived such a simple life that instead of a soap he used a stone to scrub himself. Gandhiji इतना साधारण जीवन जीते थे कि यहाँ तक कि उनको नहाने के लिए वो साबुन के बजाय एक स्क्रब के लिए एक पत्थर का इस्तेमाल करते थे। But he considered the stone highly precious since it was given to him lovingly by Miraben. वो इस, वो पत्थर जो था नहाने के लिए जो स्क्रब के जैसे यूज़ करते थे वो उनके लिए बहुत ज़्यादा कीमती था, क्योंकि वो उनको, अ, मीराबेन ने दिया था जो उनसे बहुत प्यार करती थी। तो during the Noakhali march Gandhiji had and his followers marched through several villages. Noakhali march के समय, यात्रा के समय gandhiji उनके साथियों के साथ बहुत सारे गांवों में से यात्रा कर रहे थे। तो one night they camped at a village. एक रात को वो एक गांव में रुके। तो one of his close followers Manuben was responsible for looking after this particular stone along with other belongings of Gandhiji.
तो जो उनकी बहुत ही नज़दीकी साथी थी, उनको अनुसरण करने वाली थी मनुबेन जिस, तो वो उनकी देखभाल कर रही थी उस पत्थर की जो gandhiji का सामान था। तो the next day they left the village to continue the march. अगले दिन वो अपनी यात्रा को चालू करने के लिए वहाँ पे वो गांव छोड़ दिया उन्होंने। But Manuben had forgotten to take the stone. लेकिन मनुबेन वो पत्थर ले जाना भूल गई। When Gandhiji heard that she had forgotten it, he said, Please go back and look for the stone. Only then will you not forget it the next time. जब gandhiji को gandhiji ने सुना कि वो वहाँ उसे भूल आई है पत्थर को, तो उन्होंने उससे कहा कि तुम प्लीज़ वहाँ पे वापस जाओ और पत्थर को देख कर लाओ। यदि तुम ऐसा नहीं करोगी तो तुम अगली बार फिर से भूल जाओगी पत्थर को लेके चलना। तो Manuben requested for a companion to go back with her. Manuben ने gandhiji से कहा कि उनके साथ किसी और को भी भेज दे, लेकिन gandhiji ने उनको अकेले जाने के लिए कहा। Even though the way back was through dense forest and there were riots during that time. यहाँ तक कि उस समय जंगल बहुत गहरा था और वहाँ पर डाकू भी रहते थे उस समय। Manuben went alone through the forest chanting Lord Rama's name. Manuben अकेले ही भगवान राम का नाम जपते जपते चली गई। When she reached the village, she went to the house where they had stayed. जब वो गांव में पहुंची तो वो उस घर में गई जहां वो रात को रुके थे। तो their host and old woman had thrown the stone away. तो वो जिनका घर था उन्होंने उस पत्थर को फेंक दिया था। Manuben searched thoroughly in the yard of old woman's house and found the stone with great difficulty. Manuben ने उन उस औरत के घर के बगीचे में उस पत्थर को पूरी अच्छी तरह से ढूंढा, फिर आखिरकार बहुत मेहनत के बाद उसको वो पत्थर मिल गया। She took the stone that was so precious to Gandhiji and return it to him. वो उसने पत्थर ले लिया जो कि और gandhiji को दे दिया वापस, जो कि उनके लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती था। तो I feel this stone has been my cherished companion for the past twenty five years. If it were not found, I would have been deeply upset and Miraben would have been sad too. Now you know that every useful thing is worth taking care of, even if it is just a stone. Gandhiji said to Madhu Manuben. Gandhiji ने मनुबेन से क्या कहा? उन्होंने कहा मैं बहुत खुश हूँ और तुम्हें भी ये पत्थर, मैं पिछले पच्चीस साल से इस पत्थर को अपने साथ लेके चल रहा था, अब ये मिल नहीं रहा था तो I would have been deeply upset, मैं बहुत परेशान था। पर मीराबेन भी बहुत दुखी थी कि जब वो पत्थर खो गया था, लेकिन अब तुम्हें ये समझ में आ गया है कि पत्थर जैसी कीमती चीज़ को भी कैसे संभाल कर रखना है। तो she replied I chanted Rama's name with all my heart today, कि आज मैंने पूरा दिन राम का नाम लिया मन से। तो gandhiji लाफ्ट सेइंग, gandhiji हंसते हंसते बोले कि we remember the Lord only when we are in the trouble. हम सिर्फ भगवान का नाम जब याद करते हैं जब हम किसी मुसीबत में होते हैं।
तो इस लेसन से हमने बच्चों क्या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए कि we should always keep high thinking. हमें हमेशा अपनी सोच को ऊंचा रखना चाहिए, कभी भी छोटी बातें नहीं सोचनी चाहिए। True beauty lies within us rather than our physical appearance. जो हमारी सच्ची सुंदरता है वो हमारे मन की सुंदरता होती है, ना कि हम देखने में कैसे लग रहे हैं, हमने कपड़े कैसे पहने हुए हैं। तो हमें हमेशा मन की सुंदरता पर ध्यान देना चाहिए। We should lead a simple life, और हमें हमेशा एक साधारण जीवन जीना चाहिए। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है बच्चों? इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि we must constantly try to work for the upliftment of those people who are considered downtrodden in the society. हमें हमेशा लगातार उन लोगों को ऊपर उठाने की कोशिश करनी चाहिए जो समाज में पिछड़े हुए हैं। तो इस कहानी से gandhiji से, gandhiji के व्यवहार से, gandhiji के अनुसरण करने से हमें यही सीख मिलती है कि हमें हमेशा समाज के नीचे लोगों को ऊपर उठाने के लिए लगातार अपने काम करते रहने चाहिए। Thank you बच्चों।